हेलो गाइस, अगर आपको भी Thumbnail बनाना नहीं आता है तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा एप्लीकेशन बताने वाला हूं, इसकी मदद से आप, आप बहुत अच्छा Thumbnail बना पाएंगे। तो इसके लिए गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद गाइस आपको सर्च बार पर क्लिक करके यहाँ पे सर्च कर लेना है Thumbnail maker. इसके बाद गाइस ये एप्लीकेशन आ जाएगा, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कर लेने के बाद गाइस आपको इसे ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद गाइस आपके सामने कुछ इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पे गाइस आपको चार पांच ऑप्शन मिल जाएंगे। पहला है कवर मेकर का, दूसरा है माई Thumbnail का, तीसरा है कस्टम का, चौथा है Thumbnail टेम्पलेट का, पांचवा है कटआउट का। तो गाइस यहाँ पे आपको Thumbnail टेम्पलेट पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आप जिस भी कैटेगरी की वीडियो बनाते हैं उस कैटेगरी को यहाँ से चूज कर लेना है। तो गाइज मैं यहाँ पर जैसे एक ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद गाइज यहाँ पे आप जो भी कस्टमाइज करना चाहें कर सकते हैं। अगर गाइज यहाँ पे आप फ़ोटो को डिलीट करना चाहते हैं यहाँ से डिलीट कर सकते हैं इस तरह से। अगर आप फ़ोटो को हटाना चाहें तो हटा सकते हैं, फ्लिप करना चाहें तो फ्लिप कर सकते हैं, डुप्लीकेट बना सकते हैं। इसके बाद गाइज आप टेक्स्ट को बदल सकते हैं। इसके बाद इसका प्रॉम्प्ट बदल सकते हैं। इसके बाद गाइज आपको नीचे की तरफ इफ़ेक्ट दिख जाएंगे। यहाँ पे गाइज आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं, ये आप डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे फ़िल्टर भी आपको मिल जाते हैं। Thumbnail रेडी हो जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद गाइज ये आपको ऐड दिखाएगा, ऐड को देख लेना है। देख लेने के बाद यहाँ से इसको स्किप कर देना है। ऐड स्किप कर देने के बाद गाइज आपको नीचे की तरफ सेव का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज ये फिर से आपको ऐड दिखाएगा, फिर से ऐड को कट कर देना है। ऐड कट कर देने के बाद गाइज आपको डन पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइज आपने जो Thumbnail बनाया है वो आपका आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें एंड चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए। Thank you.